Hey guys, what's up? It's your baby boy, another story explanation video. आज बात करूंगा Thank You For Coming के बारे में। इसकी आपको फुल स्टोरी एक्सप्लेनेशन का प्रिडिक्शन दूंगा। पहले से बता दूं कि मैंने ये फिल्म अभी तक नहीं देखी है, ना ही मैंने इस फिल्म के मैं किसी तरह से प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हूं, ना ही मैंने इस फिल्म को टेस्ट स्क्रीनिंग में देखी है। You all know that I am an independent artist, so भाई तुम्हारा सपोर्ट मेरे लिए सबसे ज्यादा मैटर करता है। दिल से बोल रहा हूं भाई, please guys support me by subscribing to my channel. Let's start. Trailer और टीजर्स, पोस्टर्स से इसकी स्टोरी प्रेडिक्शन आपको डिटेल स्टोरी एक्सप्लेनेशन दूंगा। स्टोरी एक्सप्लेनेशन देने से पहले मैं ये कहना चाहता हूं, मैं पहले Bhumi Pednekar की क्लास लगाना चाहता हूं। भूमि, I love you यार, you are the best. But Bhumi यार, तुम ऐसी फिल्में क्यों करती हो? तुम तुम्हें सिर्फ सेक्सुअली चार्ज फिल्में या सेक्सुअली चार्ज रोल्स क्यों कर रही हो भूमि? भूमि एकता तो यार तुमको पता है वो ऐसे ही करती है यार, उसे पता है कि वो कुछ साल कुछ अच्छी फिल्में बनाएगी, फिर दो तीन सेक्सुअल रिलेटेड फिल्में बनाएगी, फिर अच्छी फिल्में बनाएगी, फिर दो तीन सेक्सुअल रिलेटेड फिल्म बनाएगी। अभी एल एस डी टू भी आने वाली है कुछ टाइम बाद। तो भूमि तुम ऑलरेडी उसकी dolly किटी और वो चमकते सितारे कर चुकी थी, उसके बाद फिर से तुमको एकता ने वैसे ही टाइप का रोल दे दिया। But Bhumi darling, it's an advice from a well wisher कि प्लीज तुम ज्यादा ये सेक्सुअली चार्ज रोल्स मत करो, वरना they will stereotype you in this horny girl role. Story ये है कि कनिका, इस फिल्म में भूमि का नाम कनिका कपूर है और उसके दोस्त उसे प्यार से कन्नू बुलाते हैं। इसके दो दोस्त हैं प्लेड बाय dolly सिंह और शिबानी बेदी, ये इसके बेस्ट ऑफ फ्रेंड्स है। साथ में Shehnaaz Gill भी इसकी बहुत अच्छी दोस्त है। और Kusha Kapila एक तरह से एक एनवी गर्ल है, इसकी दुश्मन है जो इसकी बेइज्जती करती रहती है। इसके फैमिली में इसकी नानी है प्लेड बाय dolly आलूवालिया, और एक डॉक्टर है, फैमिली डॉक्टर है जिससे वो इंटरैक्ट करती रहती है, प्लेड बाय नताशा रस्तोगी। और इसका दोस्त या फिर भाई कह लो गौतमिक है। तो भूमि जो है बचपन से ही एक fairy tale kind of love में विश्वास करती थी कि इसका राजकुमार आएगा और इसको सिंड्रेला वाला प्यार मिलेगा, या फिर किसी मेढक को ये किस कर ले तो वो इसका सपनों का राजकुमार बन जाएगा। हमेशा से ही ये उस फेरी टेल वाले लव में विश्वास रखती थी। पर इसके लाइफ में प्रॉब्लम क्या है कि इसके कई रिलेशनशिप रहे हैं और इसके कई बॉयफ्रेंड्स भी रहे हैं, लाइक इसके स्कूल टाइम से लेकर इसकी अडल्ट लाइफ तक, इसकी डेटिंग लाइफ तक, इसके लाइफ में कई लोग आए हैं, but she has failed to get an orgasm. So उसको कभी चरम सुख नहीं हुआ या उसको कभी एक अच्छा ऑर्गेजम किसी ने नहीं दिया वाइल हैविंग सेक्स। और उसके ढेर सारे बॉयफ्रेंड्स रह चुके हैं पास्ट में, लाइक जैसे एक इसका बॉयफ्रेंड है Rahul, played by Sushant Digvikar. Then there is Jeevan played by Tejasvi Chaudhary. Anil Kapoor भी इसके एक तरह से रह चुके हैं, क्योंकि माइट बी क्योंकि ये एक अर्बन फिल्म है तो ये sugar daddy type of concept ये दिखाना चाह रहे हो, जहां पे अनिल कपूर इसके काइंड ऑफ शुगर डैडी वो टाइप का इसका रिलेशन है। और साथ में अर्जुन प्लेड बाय करण कुंद्रा भी है। तो करण कुंद्रा बेसिकली जहां तक मुझे लग रहा है वो Shehnaaz Gill का शायद हस्बैंड है। Bhumi Pednekar, इसकी सगाई फिक्स हो जाती है प्रोफेसर के साथ, played by Pradyuman Singh Mall. Bhumi जो है अपने लाइफ में चरम सुख पाना चाहती है। ये बहुत कंफ्यूज होती है कि चरम सुख कैसे अचीव करते हैं लाइफ में। लोग भी ढूंढती रहती है, इसके बॉयफ्रेंड्स भी आते हैं, but they all fail to get her a good orgasm. इसकी सगाई हो जाती है प्रोफेसर के साथ। अब सगाई वाली रात में सब लोग पी चुके होते हैं, भंड है, सो सब लोग पी के भंड है, नाच रहे हैं, ऑल सेलिब्रेट कर रहे हैं। उस रात इसका किसी के साथ सेक्स होता है और उस दिन इसको बहुत भयंकर ऑर्गेज्म होता है, like the best orgasm of her life. पर उस शादी में इसके बहुत ढेर सारे एक्सेस भी आए होते हैं, इसके सारे एक्स बॉयफ्रेंड आए होते हैं, तो इसको समझ नहीं आता कि ये किसने, किस आदमी ने उसको चरम सुख दिया। अब वो इतनी वाइप आउट हो गई है या उसकी मेमोरी ही नहीं है, उसको याद ही नहीं है कि किसके साथ वो की थी, ठीक है। सो अब ये लोग निकल जाएंगे ऑन अ क्वेस्ट कि कौन है। तो अब सस्पेक्ट कौन कौन है भाई, देखो या तो प्रोफेसर दे सकता है। Next is Rahul played by Sushant Digvikar, भाई ये सस्पेक्ट नंबर टू है। दूसरा है जीवन प्लेड बाय तेजस्वी चौधरी, ये शायद इसका स्कूल टाइम का दोस्त है, ये दे सकता है क्योंकि ये भी आया था। Next suspect is Arjun played by Karan Kundra, वो भी दे सकता है। दो शक और है, एक है अनिल कपूर पे, अनिल कपूर जो कि इसका एकदम शुगर डैडी या जो भी कह लो, सिल्वर फॉक्स डैडी जो भी है, वो रोल प्ले कर रहा है। और साथ में इसकी फ्रेंड्स इससे मजे लेती है कि तुमने रबड़ी वाले के साथ भी किया था। देखो अनिल कपूर तो नहीं दे सकता, on a on a moral value मुझे नहीं लगता अनिल कपूर को ऐसा रोल देंगे। So let's cut out Anil Kapoor. Next आते हैं प्रद्युमन सिंह मॉल, तो भाई उसकी खुद की कुछ सेक्सुअल प्रॉब्लम लग रही है, मुझे नहीं लगता वो भी देगा क्योंकि वो देखने से तो सीधा आदमी लग रहा है और कुछ सीन है जहां पे वो भूमि के साथ सेक्स कर रहा है बट उसको कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो सेक्स कर नहीं पा रहा है। सो प्रोफेसर को भी काट देते हैं, ठीक है, let's cut it out. Jeevan played by Tejasvi Chaudhary, ये स्कूल टाइम का बंदा है, ये मुझे नहीं लगता उस, उसको देगा क्योंकि उसके साथ और भी सेक्स सीन है वहां पे भूमि एकदम अनइंटरेस्टिंग लग रही है, सो ये नहीं हो सकता। Next possibility is Rahul played by Sushant, ये भी नहीं हो सकता, ये I think I don't think so कि ये होगा, मुझे I don't know, I don't I have a strong intuition कि करण कुंद्रा ही वो आदमी है जो इसको ऑर्गेज्म देगा। ये हो सकता है माइट बी यार, देखो करण इज एकता's फेवरेट और हो सकता है they want to show out कि Karan is the real man या Karan is the real hero of this film. कहीं ना कहीं मेरा ये स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन है कि ये करण कुंद्रा हो सकता है, but on a moral value, on a on a moral basis इस फिल्म को हैप्पी एंडिंग तभी मिलेगी जब प्रोफेसर उसको ऑर्गेज्म दे, क्योंकि इसकी शादी उससे होने वाली है, राइट। सगाई की रात पे ये चीज होता है। मुझे लगता है करण कुंद्रा हो सकता है being the hero of the film, but अगर Pradyuman Singh Mall that is the professor अगर उसको एक best orgasm they then it will provide a happy ending. Otherwise film में थोड़ी खटपट हो सकती है और उसके मैरिज में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है बाद में, लॉयल्टी इश्यूज। सो मुझे ऐसा लगता है for a happy ending Pradyuman Singh Mall ने उसको बेस्ट ऑर्गेज्म दिया होगा। Shehnaaz Gill also plays a good friend जो कि उसको टाइम टाइम पे एडवाइस देती रहती है। और ये फिल्म जो है एक जर्मन फिल्म से इंस्पायर्ड है। Please support me by subscribing to my channel. Take care guys, lots of love.